Uttarakhand में जारी सियासी उठापटक और सस्पेंस अब पूरी तरह से खत्म हो गया है। तीरथ सिंह रावत राज्य के नए मुख्यमंत्री होंगे। उनके नाम पर बीजेपी विधानमंडल के सभी विधायकों ने मुहर लगा दी। त्रिवेंद्र सिंह रावत के इस्तीफे के बाद सीएम पद के लिए कई लोगों के नाम की चर्चा थी, लेकिन आखिरकार आला कमान ने तीरथ सिंह रावत को ही कमान सौंपी।
राष्ट्रीय अध्यक्ष जी और गृह मंत्री जी का धन्यवाद करना चाहूँ, केंद्रीय नेतृत्व का, जिन्होंने मुझे पदभार दिया है, ऐसा विश्वास किया। एक छोटे से कार्यकर्ता को गांव से आया हुआ, कल्पना नहीं की थी कभी मैंने कि इस तरह का यहाँ तक होगा। और मेरा है कि ये जनता के विश्वास पर पूरा खरा उतरने का प्रयास करेंगे। और 4 साल माननीय मुख्यमंत्री जी ने जो काम किए हैं इस प्रदेश के लिए, उसको आगे बढ़ाएंगे।
तीरथ सिंह रावत के बारे में कहा जाता है कि उनकी मिलनसार और बेदाग छवि उनके लिए फायदेमंद साबित हुई। वो फिलहाल गढ़वाल से सांसद हैं और लो प्रोफाइल नेता माने जाते हैं। जब त्रिवेंद्र रावत मुख्यमंत्री बने थे, उस वक्त भी इनका नाम सीएम की दौड़ में शामिल था। तीरथ सिंह रावत पौड़ी गढ़वाल जिले के सीरों गांव के हैं। उनका जन्म 9 अप्रैल 1964 में हुआ था। हेमवंती नंदन बहुगुणा गढ़वाल विश्वविद्यालय से समाजशास्त्र में पोस्ट ग्रेजुएशन करने के बाद वो राजनीति में आ गए। तीरथ सिंह रावत का नाम साल 2019 के लोकसभा चुनाव के दौरान चर्चा में आया था, जब उन्होंने अपने सियासी अनुभव की ताकत को दिखाते हुए लोकसभा चुनाव में गढ़वाल संसदीय सीट पर पहली ही बार में जीत पक्की कर ली थी। तीरथ सिंह रावत 1983 से 1988 तक राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के प्रचारक रहे। उसके बाद अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद के संगठन मंत्री और राष्ट्रीय मंत्री, गढ़वाल विश्वविद्यालय में छात्र संघ अध्यक्ष, छात्र संघ मोर्चा में प्रदेश उपाध्यक्ष रहे। भारतीय जनता युवा मोर्चा के प्रदेश उपाध्यक्ष और राष्ट्रीय कार्यकारिणी के सदस्य भी रहे। तीरथ सिंह रावत 1997 में पहली बार उत्तर प्रदेश विधान परिषद के सदस्य निर्वाचित हुए। इसके बाद साल 2000 में राज्य गठन के बाद उत्तराखंड की अंतरिम सरकार में शिक्षा राज्य मंत्री का दायित्व संभाला। उनका यह सफर आगे बढ़ता ही रहा और साल 2007 में बीजेपी के प्रांतीय महामंत्री बने। उन्होंने 2012 में चौबट्टा खाल सीट से विधानसभा का चुनाव लड़ा और जीत हासिल की। इसके बाद साल 2013 में वो उत्तराखंड देवीय आपदा प्रबंधन सलाहकार समिति के अध्यक्ष रहे। साल 2013 में ही तीरथ सिंह रावत को बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष की जिम्मेदारी सौंपी गई।
आज भी मैं कह सकता हूं कि जो बड़ों ने जो जो दायित्व दिया, जो जिम्मे दिया, वो मैंने निभाया। और आज भी आपके आशीर्वाद से मैं यही प्रयास करूंगा कि मैं उसको बखूबी निभाऊंगा आपके साथ साथ।